Hello everyone and good morning all of you. मैं प्रकाश बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel target with AJAY SIR में। दोस्तों, जो हमारा लाइव सेशन हुआ था 37 नंबर का, उसका रिवीजन हम आज करेंगे, ठीक है। तो बिना देरी किए हुए चलेंगे प्रश्न नंबर एक की तरफ। केवल क्वेश्चन एंड आंसर डिस्कस किया जाता है क्योंकि रिवीजन में, क्योंकि ये क्लास लाइव हो चुकी है आपकी, इसमें केवल क्वेश्चन एंड आंसर डिस्कस करेंगे। एक्सप्लेनेशन के लिए आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया होगा, आप इस वीडियो को फुल देख सकते हैं एक्सप्लेनेशन के साथ, ठीक है। तो जो लोग नहीं देखे वो लोग जाके देखें, और जो लोग देख चुके हैं वो लोग कंटिन्यू रखें और उसको रिवाइज करें। और सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले आप लोग से रिक्वेस्ट है, आप जल्दी से वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर दें, और जो दोस्त चैनल पे पहली बार हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, और सभी लोग वीडियो को लाइक कर देंगे। तो देख लेते हैं प्रश्न नंबर एक, आंतरिक कान किससे संबंधित होते हैं? चार ऑप्शन आपके सामने है, आपका राइट आंसर हो जाएगा श्रवण व संतुलन से, ठीक है। आंतरिक कान श्रवण और संतुलन से संबंधित होते हैं, ठीक है, दोनों ही कार्य करते हैं ये। चलते प्रश्न नंबर नेक्स्ट की तरफ, पुरुष में मूत्र मार्ग की लंबाई कितनी होती है? और इसका राइट आंसर हो जाएगा टू का ए, ठीक है, अट्ठारह से बीस सेंटीमीटर पुरुष में मूत्रमार्ग की लंबाई होती है। और सभी लोग कमेंट करके बताएंगे कि स्त्री में मूत्रमार्ग की लंबाई कितनी होती है। चलते प्रश्न नंबर नेक्स्ट की तरफ। प्रश्न नंबर नेक्स्ट है, हड्डी की पहली छोटी अस्थि है, और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, तीनों ही होती हैं, ठीक है। हड्डी की पहली छोटी अस्थि तीनों ही होती हैं, मेलियस, इनकस और स्टेपीज। चलते प्रश्न नंबर नेक्स्ट की तरफ, अतिशय धड़कन टेकिकार्डिया क्या है? चार ऑप्शन आपके सामने है और राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, हृदय की तेज दर्द, क्या तेज दर, ठीक है, रेट कहलाता है अतिशय धड़कन या टेकिकार्डिया। चलते प्रश्न नंबर नेक्स्ट की तरफ, पेरिफेरल न्यूराइटिस या पॉलीन्यूराइटिस होने के कारण है, और राइट आंसर क्या हो जाएगा इस? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी इज राइट, उपरोक्त सभी, दीर्घ मद्यपान, विटामिन बी की कमी और डिप्थीरिया तीनों ही हैं इसके कारण। प्रश्न नंबर सिक्स है आपका, किस स्थिति में नाड़ी की गति दर पूर्णतः अनियमित रहती है? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सिक्स का B is right, atrial fibrillation. दोस्तों इस वीडियो को हम लोग एक्सप्लेनेशन के साथ 37 नंबर वीडियो ये है और 37 नंबर लाइव सेशन में आप देख सकते हैं लिंक बना हुआ है, एक आपका लाइव सेशन का और एक रिवाइज सेशन का। तो लाइव सेशन में आप लाइव क्लासेस जो लोग नहीं देख पाए हैं वो लोग जाकर वहाँ से देख सकते हैं, प्लेलिस्ट से, प्लेलिस्ट बना हुआ है, ठीक है। और जो लोग रिवाइज क्लास का पूरा वीडियो नहीं देख पाए हैं वो लोग प्लेलिस्ट से रिवाइज वाले में क्लिक करके देख सकते हैं, ठीक है। वहाँ पे एक्सप्लेनेशन के साथ आपके लाइव वाले में एक्सप्लेनेशन के साथ सारे वीडियो कराया गया है, यहाँ पे सिर्फ उसका रिवीजन कराया जा रहा है। सारे प्रश्न बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं और आप लोग आठ से नौ मिनट में क्विक रिवीजन कर सकते हैं। वह हेपेटाइटिस जो केवल यकृत कोशिकाओं में ही वृद्धि करता है, उसका राइट आंसर जाएगा सेवन का बी, हेपेटाइटिस ए जो केवल यकृत कोशिकाओं में ही वृद्धि करता है। नेक्स्ट प्रश्न है, लार ग्रंथियों में पीड़ा युक्त वृद्धि व सूजन होना कहलाता है, उसका राइट आंसर हो जाएगा एट का बी इज राइट. ठीक है, पैरोटाइटिस जिसे क्या बोलते हैं, मम्पस बोलते हैं। चलते हैं प्रश्न नंबर नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट प्रश्न नाइन्थ नंबर, वह पोलियो जिसमें क्रेनियल तंत्रिकाएं पूरे तरीके से प्रभावित होती हैं, और राइट आंसर क्या हो जाएगा, नाइन का A is right, bulbiform polio. चलते प्रश्न नंबर नेक्स्ट की तरफ। प्रश्न नंबर टेन है आपका, निम्न में से छोटी माता चिकन पॉक्स रोग का कारण है। ठीक है, और उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, option A is right. Variola virus होता तो वो भी यहाँ पे राइट हो जाता, लेकिन ऑप्शन में वेरियोला वायरस नहीं है, इसका राइट आंसर है हर्पीज वायरस। चलते प्रश्न नंबर नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट प्रश्न, निम्न में से कौन सी परीक्षण रिपोर्ट अस्थि मज्जा का प्रदाह की जांच में सहायक है, और राइट आंसर हो जाएगा इलेवन का B is right, E S R. ठीक है, इसके बारे में मैंने लाइव सेशन में डिटेल में बताया है। चलते हैं प्रश्न नंबर नेक्स्ट की तरफ। जो दोस्त चैनल पे पहली बार हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें सभी लोग और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आप वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अगर आप, आप टेस्ट देना चाहते हो, वैसे भी आज आपका टेस्ट होने वाला है, छः बजे नर्सिंग का टेस्ट होगा और सात बजे आपका होगा जी एच जी के का। तो जो लोग टेस्ट देना चाहते हैं वो लोग डिस्क्रिप्शन के लिंक से TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर लें, आप वहाँ से टेस्ट दे सकते हैं। ठीक है, और सभी लोग वीडियो को लाइक कर देंगे प्लीज़। चलते प्रश्न नेक्स्ट की तरफ। निम्न में से कौन सा कारक बच्चे की बुद्धि या विकास को प्रभावित करता है? तो राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। ठीक है, अनुवांशिकता, पर्यावरण और पोषक स्तर तीनों ही प्रभावित करते हैं बच्चे के बुद्धि और विकास को। प्रश्न नंबर थर्टीन है, दूध या अंडे में वसा का कौन सा प्रकार पाया जाता है? और उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, थर्टीन का बी, अदृश्य वसा। और दृश्य वसा और अदृश्य वसा कौन कौन से होते हैं और कैसे पहचानते हैं, इसके बारे में मैंने आपको बताया है डिटेल में। चलते प्रश्न नंबर नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट प्रश्न है फोर्टीन नंबर, भोजन को किस प्रकार से सुरक्षित रखा जा सकता है? और उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, फोर्टीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी प्रकार से सुरक्षित रखा जा सकता है। तीनों ही ऑप्शन आपके सही हैं, कोल्ड स्टोरेज, डिहाइड्रेशन, स्मोकिंग प्रक्रिया। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, ऐसी बीमारी जिसमें व्यक्ति को बार बार लगता है कि उसने इस वस्तु या स्थान को पहले भी कभी देखा है। इसके बारे में बहुत अच्छे से मैंने आपको बताया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा डेजा यूवी, और इस पर एक मूवी भी बनी है हॉलीवुड की। नेक्स्ट प्रश्न है आपकी, चेहरे में पाई जाने वाली हड्डियों में से स्थिर हड्डियां कौन सी होती हैं? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, तीनों ही हड्डियां, जाइगोमैटिक हड्डी, मैंजिला और बोमर, तीनों ही स्थिर हड्डियां होती हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन सा एंजाइम स्टार्च को माल्टोज में परिवर्तित करता है? और राइट आंसर हो जाएगा सत्रह का सी इज राइट. ठीक है, एमाइलेज। चलते हैं प्रश्न नंबर नेक्स्ट की तरफ। एक मानव के हाथ में कुल कपिल अस्थियां कितनी होती हैं? और अट्ठारह का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, आठ होती है। मानव के हाथ में कुल कपिल अस्थियों की संख्या आठ होती है। नेक्स्ट प्रश्न है, लेसिक्स या फ्यूरोसेमाइड क्या है? चार ऑप्शन आपके सामने है और राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, लूप मूत्रवर्धक होता है ये। चलते हैं प्रश्न नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट प्रश्न है, जीवाणुओं से हुए संक्रमण के कारण कौन सा शॉक होता है? और इसका राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी का, बिल्कुल ट्वेंटी का C is right, hypovolemic shock. ठीक है, जीवाणुओं से हुए संक्रमण के कारण हाइपोवॉल्मिक शॉक होता है। सभी लोग प्लीज वीडियो को लाइक कर देंगे, जो लोग लाइक नहीं किए लाइक कर दें आप लोग प्लीज। मूत्र मार्ग में संक्रमण को क्या कहते हैं? और राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यूरेथ्राइटिस कहा जाता है मूत्र मार्ग में संक्रमण को। नेक्स्ट प्रश्न है, थायराइड हार्मोन के बनाने हेतु कौन से पदार्थ की जरूरत होती है? ट्वेंटी टू का बी इज राइट, आयोडीन की जरूरत होती है, ये आई है। ठीक है, इसका परमाणु क्रमांक होता है फिफ्टी थ्री। चलते हैं प्रश्न नंबर नेक्स्ट की तरफ। और नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से स्केबीज बीमारी का क्या कारण है? और राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी थ्री का बी इज राइट, सार्कोपटस इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सार्कोपटस के कारण स्केबीज बीमारी होती है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन से कैंसर का संबंध अधिक वसा के सेवन से होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी फोर का कोलन कैंसर, अधिक वसा के सेवन से कोलन कैंसर होता है। इसके बारे में मैंने डिटेल में बताया है। निम्न में से मलेरिया से बचाव और नियंत्रण हेतु महत्वपूर्ण उपाय कौन से है? चार ऑप्शन आपके सामने है और राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, मानव आगार पर नियंत्रण रखना, मच्छरों के काटने से बचाव, मच्छरों के स्रोतों पर नियंत्रण रखना। तो प्लीज़ गाइज आप लोग हमारे इस वीडियो को क्या करें, लाइक करें और दोस्तों में अधिक से शेयर करें, और जो दोस्त चैनल पे पहली बार है चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलेंगे। और आज आपका टेस्ट होना है, तो जो लोग टेस्ट नहीं दे पाते हैं या जो लोग फर्स्ट टाइम हैं वो लोग डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया हो ज्वाइन माय टेलीग्राम चैनल, उस पर क्लिक करके आप टेलीग्राम चैनल डाउनलोड कर लें और ज्वाइन कर लें, ताकि आप लाइव क्लासेस का नोटिफिकेशन, जो भी क्लासेस होती है उसका notification, test and PDF file प्राप्त कर सकें। Thank you for watching, thank you so much. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Bye bye, take care and love you all.
अपना अपना ख्याल रखें। Bye bye, take care.